हर कोई जिंदगी की जद्दो जहद में लगा है लेकिन इस जद्दो जहद के बाद अगर आप अपने लिए वक्त निकालते हैं तो इससे बहतर कुछ नहीं थोड़ा वक्त निकालिए खुद के लिए भी नरेंद्र मोधी साहब ने देश ही नहीं पूरी दुनिया को तंदरुस्त रखने का बीड़ा उठा लिया और 21 जून को अंतर राश्टी योग दिवस के रूप में मनाने के लिए एलान कर दिया यून ने भी उनके इस अईलान पर मोहर लगा दी और 21 जून अंतर राश्टी योग दिवस के रूप में एक तारीख बन गया चलिए अब देश विदेश के कुछ और लोगों के बारे में जानते हैं जिनका भरोसा योग पर खुद से जादा है जब मैं भारत आई तो मैंने सीखा कि एक सामन जसे के तौर पर योग का मतलब क्या होता है और जल्दी ही भारत में मेरा ये योग केवल शरीर तक ही सीमित नहीं रह गया बल्गि उसके साथ दिमाग, विचार, भाव और आत्मा भी जुड़ गई भारत में ही मुझे असली योग का दर्शन हुआ, यानि ईश्वर से हमारा मेल मैं हमेशा बिमार रहती थी, पर इसका कारण नहीं जानती थी मैंने दवाईयां छोड़ दी और योग शुरू कर दिया मुझे लगता है जीवन उसके बारत से ज्यादा बहुरंगी और सार्थक हो गया है मैं अंतरराष्ट्री योग फेस्टिबल में आठमी बारा रही हूँ मैं योग गुरूओं और अध्यापकों के पास उनसे सीखने, अधेयन करने, परिपकों और विक्सित होने के लिए आती हूँ हमारे लिए योग का मतलब है एक्ता और प्यार, अंधरूनी प्यार और शान्ती वैसे तो योग को जिन्दगी कहा जाता है, लेकिन इस बात को बोल कर या कहकर समझा पाना थोड़ा मुश्किल है योग ने किस तरह से लोगों की जिन्दगी को बदला है आईए बात करते हैं कुछ लोगों से और जानते हैं उनकी सक्सेस स्टोरी मेरा बेट बहुत बाड़ा था मैंने एक साल योगा किया उससे मुझे बहुत फाइदे हुएं जिससे मेरा बोडी फिगर थोड़ा सही हुआ और काम के साथ साथ मैं योग करने जाती थी अब ग्रहनी को अपने लिए समय बहुत कम मिलता है इसलिए थोड़ा सा समय ग्रहनी को जरूर निकालना चाहिए। उससे हमारे सरीर स्वास्त सही रहता है और मन की शांती भी मिलती है। भागतोर भरी जिंदगी में मैं इतना स्ट्रेस, नीन नहीं आना और मन शांत था। फिर मैंने योग की तरफ अपने ध्यान केड़ित किया। और मैंने पाया कि मैं एक सुखद अहसास अन्वाव कर रही हूँ और मेरा मन बहुत शांत हुआ, अच्छे से नीन आती थी और एक खुशाल जिंदगी में जीने लगी। और मैं योग के बारे में कहना चाहूँगे कि योग एक ऐसी कला है कि अगर आप अपनी जीवन में अपनाते हैं तो आप अपनी जीवन को ही बदर डालेंगे। अपनी बच्चों को कपालभाती, अनुलोम, विलोम, धामनी पराणयम हम लोग ये कराते हैं और ओम का उच्चारण कराते हैं तो बच्चे भी इससे काफी लभानवीत हुए हैं। और जो पहले में फिटनेस थी वह बहुत फेस्टी मैं अब मैं भुट करना है। मैं ईजव कहन कहना चाहूंगी कि यो, सब को योग करना हाँ। इसे उटे में में मोटी थी, जब बढ़ी हें थी तो इपतली हो गई। करने इन स्कूल मैंने यह स्टार्ट किया था योगा करना इससे हाइट में भी बहुत फरक पड़ता है मेडिटेशन में भी बहुत जादा जोगा करने से बीमारों में बहुत धुर हो जाती है मैं स्कूल में पहले योगा करती थी योगा करने से फ्लेकसिबिलटी बहुत बढ़ती है हम किसी डिजीज का जल्दी से शिकारने होते और हमारी कंसिंट्रेशन पावर बहुत बढ़ जाते है योगा हमें करना चाहिए योगा हमारी भलाई के लिए अच्छा होता है योगा हमें करना चाहिए इसलिए करना चाहिए क्योंकि हमें उससे अगर हमारे दर्द हो तो वो ठीक हो जाता है योगा हमारे शरीर को स्वस्त बना देता है योगस हमारे अंदर के आत्मा फिट रहती है और तो योगा करने से जिनको भी तरद होता है उनके दर्टीक हो जाते हैं मीडिया में काम करते करते हैं और साथ ही साथ में म्यूजिक टीचर भी हो तो बच्चों के साथ भी थोड़ा इस तरह से एक्सरसाइस भी हो जाती है और जैसे कि हमारे प्रदान मंत्री है नरेंद्र मोदी जी उन्होंने एक नारा दिया बहुत ही अच्छा जो बच्चे से लेकर बूढ़े तक को आगे बढ़ाने में स्वास्थे के प्रति सचेत करने में कितना कारगर सिद्ध हुआ है योग करिए और रोग से दूर रहें और तो इसी को हम मानते हुए आगे चल रहे हैं और थोड़ा थोड़ा हमने भी योग करना शुरू किया तो आप जानते ही हैं कि आप इस इलाइन से हैं तो इसमें कितना स्ट्रेस होता है कितना तनाव होता है रोज मर्रा की जिंदगी में हमारे कितने तनाव हैं तो उन तनाव से उबरने के लिए योग बहुत कारगर सिद्ध हुआ है 2010 में मेरा स्लिप डिस्की वैस्से बिलकुल फुट डॉप हो गया था जिसमें मेरा राइट पैर बिलकुल नर्वस से स्टम कर गया था तो मैं मुझे डॉक्टर ने मुझे से खागा था कि कम से कम आपको एक से करता था डेली खाने के आदे गंटे के बाद मैं सुरू कर देता जैसी मुझे खाली समय मिलता था हर समय मैं कपाल वाती और लोम लोम करता रहता और मैं चौथे महीने के अंदर अपना ओफिस जॉइन कर लिया था योगा बच्चों को भी बहुत पसंद है बड़ों को सब क लिए बहुत ही फाइदे बंद है आज कल की भागदोर वाली जिंदगी में हम लोग सभी योगा करते हैं तो स्वस्त रहते हैं मेरे खुद भी था लेकिन अभी आज बहुत हद तक योगा की वज़े से काफी अजहां तक ठीक हो गया है मैं योगा का नियम से पालन करता हू मैंने घर में भी आपापा मैंने हमेशा योगा करते रहते हैं उनको देख देख बढ़ाुआ काफी कुछ योगा से मुझे हासल हुए है जैसे आप जानते हो करने का बहुत फाइदा है मैंने कुछ वेड भी लूज किया है मानसिक तो नाओ जो होता है इडी सेक्टर में उससे भी काफी लाव मिलता है अब योग मुद्रा में जाके अची जीजे सोच सकते हो और यह दिमाग को कूल कर सकते हो यह बोडी को रिलेक्स करता है और काफी फ पैर बहुत मूव करने लगया था बहुत अच्छे से मेरे एक फ्रेंड थी वो मतलब काफी कमजोर सी थी खाती पीती नहीं थी और उसकी कंसेंट्रेशन भी नहीं थी तो वो मेडिटेशन करने लगी और पढ़ाई में उसने बहुत इंप्रूफ करा संगीत और योग दोनो तु वे इस और में लुग में नहीं हमारे मन को अंतर मन को हमारे दिमाग को हील करता है , तो मैंने जो अपने अंतर महसूस किया कि जब से मूझए करने लग गी उसके बाद से जो ब्रीत की प्रॉब्लम मेरा सा थी मोचली वा प्रॉब्लम मुझअ कि वो लगते कि वह शल आ क्योंकि योगा में भी मैने येचेज महसूबस किया है एच ब्रीग मोरीद मौर वरिलेक्स और मोर लेक्स छीलेक्सटी जतना जाधा हम बढ़ाएंगे हमें जाधा हमारे सोल पर हमारे ब्रेड पर ah Shope की ब्रीट की जो प्रबलम होती थी की गाते-गाते काई बार एक तो मैं फैटी हूं तो मोस्ली होता है फैटी बॉड़ी के साथ होती ही कि आपकी बीड़ पी नहीं होती है आउट अट उप एंट्रोल हो जाती है तो वह काफी हद तक मुझे योगा करने अशुदार प्रायर म हमारा स्वास्त अच्छा रहता है योग करने से फूरी फैमिली को योग करना चाहिए जैसे उमर बढ़ती है तो बीमारियां बढ़ती है योग से उसे फैदा होता है